हेलो दोस्तों, Kamai Ka Adda यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज यहाँ पर हम बात करेंगे एक ऐसे शानदार कंपनी के बारे में जिसके अंदर निवेशक ने लाखों को करोड़ों में कन्वर्ट किया है एंड कंपनी में अभी भी उतनी एबिलिटी दिखाई देती है। तो इसके अंदर हमने खरीदारी करना चाहिए क्या, वो यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। कंपनी का नाम है greenpanel industries. जो शेयर देखिए 45 से लेकर 50 परसेंट के करीब हमें करेक्शन में अभी दिखाई दे रहा है। तो इसका फ़ायदा हम ले सकते हैं क्या, वो यहाँ पर हम अंडरस्टैंडिंग करेंगे। एंड दोस्तों यहाँ पर जो कंपनी के अंदर इतना बड़ा करेक्शन आया क्यों, उसके पीछे के दो से तीन रीज़न भी मैं यहाँ पर डिस्कस करूँगा। किसी निवेशक के पास greenpanel industries का शेयर हो तो ज़रूर देखिए, कोई खरीदना चाहता है वो भी देखना, क्योंकि दोस्तों आपको यहाँ पर जब मैं अपडेट्स बताऊंगा उसके बाद ही आप यहाँ पर अपने डिसीजन प्रॉपर ले पाएंगे। पैसा बहुत ज़बरदस्त बनता है मार्केट में और उसका best example greenpanel industries है। ढाई हज़ार परसेंट के रिटर्न दोस्तों, दो से तीन लाख को करोड़ों में कन्वर्ट इस कंपनी ने किया। सिर्फ पच्चीस रुपए का शेयर यहाँ पर छः सौ पच्चीस रुपए का हो गया। तो कमाई हो रही है और कमाई कर कर कंपनी देने की पूरी यहाँ पर एबिलिटी रखती भी है। तो अभी देखते हैं इसके अंदर क्या-क्या हो रहा है उसके बारे में। वीडियो अच्छा लगे, मेरे एफर्ट पसंद आए तो Kamai Ka Adda इस यूट्यूब चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना, कमेंट में बताना कोई क्वेश्चन क्वेरीज आपके माइंड में हो तो। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि greenpanel industries का जो शेयर है वो अभी ट्रेड कर रहा है तीन सौ पच्चीस रुपये पर। और पिछले जैसे आप एक साल का रिटर्न देखेंगे तो इसका पूरा डाउन परफॉर्मेंस है। हम सभी जानते हैं कि इसके अंदर करेक्शन आ रहा है और अभी लगातार दिखाई भी दिया है और इसके पीछे बड़े रीज़न है, मैं आपको वो बताने ही वाला हूँ। बट थोड़ा आप यहाँ पर चार्ट पैटर्न देखेंगे शेयर का तो पच्चीस रुपये का दो हज़ार बीस में ये शेयर मिलता था और छः सौ पच्चीस रुपये का हाई इसने अचीव किया। यानी पैसा देखिए कितना गुना बना है और कंपनी में कितनी एबिलिटी वो भी आप यहाँ पर देखकर समझ सकते हैं। पैसा यहाँ पर स्टॉक मार्केट में बनता है, इसका बेस्ट एग्जाम्पल आप खुद ही देख सकते हैं। और मैं आपको यहाँ पर इसके पीछे के रीज़न बताता हूँ करेक्शन के, इतने अच्छे कंपनी में करेक्शन क्यों आ रहा है उसके बारे में। अभी यहाँ पर कंपनी से रिलेटेड थोड़ा इंट्रोडक्शन समझ लेते हैं। Greenpanel industry is a small cap stock. इसका मार्केट कैप वगैरह भी यहाँ पर हम आगे देखेंगे, वो चेंज होते रहता है स्टॉक के अंदर करेक्शन आए वैसे। बट एक बड़ी बात आप यहाँ पर देखेंगे तो कंपनी क्या मैन्युफैक्चरिंग करती है वो मैं आपको बताता हूँ। Manufacturer of medium density fabric boards. और आपको बताना चाहूँगा जो यहाँ पर प्लाइवुड होता है, जो यहाँ पर हम फर्नीचर के काम जो होते हैं देखते हैं, वो सभी डोर वगैरह बहुत से यहाँ पर आज जो शोकेस की चीज़ें बन रही है उन सभी में इनका बहुत ज़्यादा वैल्यू है और आपको डिमांड भी पता है, मुझे बताने की ज़्यादा यहाँ पर ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बात आती है कि कंपनी के अंदर क्या एबिलिटी है और तो ये कंपनी के वेबसाइट के अकॉर्डिंग एमडीएफ मीन्स यहाँ पर मीडियम डेंसिटी फैब्रिक जो यहाँ पर बोर्ड बनाते हैं वो उसके अंदर ये कंपनी बहुत ज़्यादा वैल्यू रखती है इंडिया के अंदर। और कंपनी की यहाँ पर प्रोडक्शन कैपेसिटी देखिए तो यहाँ पर five lakh eighty eight thousand जो यहाँ पर कंपनी की देखने को मिलती है क्यूबिक मीटर्स में। तो ये हो गया कंपनी का इंट्रो। अब बात करते हैं करेक्शन, रीज़न क्या है कंपनी के अंदर डिक्लाइन देखने के, जो यहाँ पर हमें पूरी तरीके से स्टॉक के जो परफॉर्मेंस ऐसे दिखाई दे रहे हैं। तो देखिए क्वार्टर थ्री के रिजल्ट, कंपनी के अंदर बड़ा करेक्शन क्वार्टर थ्री रिजल्ट के वजह से ज़्यादा देखने को मिला और इसके बाद में हमें फिर से और एक बड़ा रीज़न दिखाई देता है कंपनी के रिजल्ट खराब आने का, वो है देखिए यूएस और यूरोप जो कंट्रीज है वहाँ से इंडिया में बढ़ता हुआ इंपोर्ट। अब यहाँ पर मैनेजमेंट भी बता रहा है क्या हो रहा है कंपनी के अंदर। The management started that demand for the MDF, जो MDF remain strong but higher import have impacted domestic demand. जो इंडिया के अंदर की डिमांड है उसके ऊपर इम्पैक्ट कौन कर रहा है, तो इंपोर्ट जो किया जा रहा है माल उसके वजह से। और यहाँ पर आप देखेंगे तो कंपनी जो अपने ऊपर यहाँ पर डेवलपमेंट के लिए लगातार काम कर रही है वो भी मैं आपको बताना चाहूँगा। जो इनकी डिमांड है वो तो कम नहीं रहेगी, देखिए लगातार ये जो यहाँ पर कस्टमर से वो डिमांड करेंगे ही और ये मार्केट आने वाले समय में तेज़ी से बढ़ेगा भी। अभी यहाँ पर आप देखेंगे तो कंपनी 600 करोड़ रुपए का कैपेक्स लेकर आई है, जिससे कंपनी आने वाले समय में अपने अंदर डेवलपमेंट लेकर आएगी और हो सके उतना कैपेसिटी ये बढ़ा रहे हैं अपने बिजनेस की। तो अभी यहाँ पर कंपनी का जो शेयर होल्डिंग पैटर्न क्या कहता है, कंपनी का बिजनेस कैसा चल रहा है वो भी देखते हैं। दोस्तों आप यहाँ पर शेयर होल्डिंग के अंदर नोटिस करेंगे तो कंपनी के प्रमोटर के पास 53.09% का स्टेक है और ये स्टेक काफ़ी अच्छा है। और उसी के साथ आप देखेंगे एफआईएस के पास 4.43% का स्टेक है। और सबसे बढ़िया बात मैं आपको बताना चाहूँगा, डीआईएस, डीआईएस के पास इस छोटी कंपनी के अंदर 21.18% का स्टेक है, यानी उनको अभी भी पता है कि इस कंपनी में पैसा बनने वाला है बोलकर वो कंटिन्यू अपना स्टेक यहाँ पर रखकर चल रहे हैं। एंड अभी यहाँ पर जैसे मैं एक क्वार्टर थ्री के रिजल्ट के बारे में भी कवर करने वाला हूँ।
अब यहाँ पर आप देख सकते हैं greenpanel industry के बारे में दिसंबर 2022 में 420 करोड़ का कंपनी का सेल्स था, वो सेल्स यहाँ पर बढ़कर चार सौ इक्यालीस करोड़ में हो गया। नेट प्रॉफिट देखेंगे तो कंपनी ने इम्प्रूव किया है, आप देख सकते हैं 38 करोड़ से वो 69 करोड़ किया है, बट जो एक्चुअली ग्रोथ होनी चाहिए वो और भी हुई नहीं है। एंड यहाँ पर आप जैसे देखेंगे तो कंपनी का मार्केट कैप है तीन हज़ार नौ सौ बयासी करोड़ का। और अभी यहाँ पर आप पी रेशियो से देखेंगे तो स्टॉक काफ़ी अच्छे लेवल पर ट्रेड कर रहा है। और सबसे सुपर बात क्या है, पी रेशियो से ज़्यादा कंपनी का रिटर्न ऑन इक्विटी एंड जो रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड है, ये दो चीज़ें बहुत अच्छी है। कंपनी डिविडेंड भी पे आउट करती है greenpanel industry. तो इस कंपनी पर नज़र रखना हमारा काम है और मैं हो सके उतना आपको बताना चाहूँगा कि इसके कोई शेयर गिरवी नहीं है, कंपनी पर कोई कर्जे का बर्डन नहीं है। आप चाहे तो बैलेंस शीट पढ़ सकते हैं, मैं आपको बैलेंस शीट भी दिखाना चाहूँगा जिससे आपको पता चले। उससे पहले मैं इन्वेंट्री बताता हूँ। इन्वेंट्री भी नहीं है दोस्तों कंपनी की। देखिए इन्वेंट्री लगातार कम हो रही है। इन्वेंट्री मीन्स स्टॉक होता है, कंपनी ने जो प्रोडक्ट मैन्युफैक्चरिंग किया उसके बाद में गोडाउन में जो पड़ा हुआ स्टॉक है उसे इन्वेंट्री कहा जाता है और वो ज़्यादा पड़ा हुआ नहीं रहना चाहिए, लगातार मैन्युफैक्चरिंग और सेलिंग होते ही रहना चाहिए। और कर्जे की बात करें तो greenpanel industry के ऊपर देखिए पहले पाँच सौ इकसठ, फिर चार सौ चौरासी, फिर तीन सौ सोलह और अभी दो सौ अट्ठाईस करोड़ का ही कर्जा है। और ये कंपनी लगातार अपडेट कर कर कम कर रही है कर्जा अपने ऊपर का। तो मुझे लगता है कि आप यहाँ पर इसका बेनिफिट ले सकते हैं। आपको जितना अच्छे करेक्शन में मिले उसका यहाँ पर मौके का फ़ायदा उठा सकते हैं। अभी यहाँ पर देखिए सिचुएशन कंपनी के रिजल्ट के ऊपर है। जैसे जैसे कंपनी के रिजल्ट्स हमें अच्छे देखने को मिले वैसे वैसे आप यहाँ पर इसके अंदर अपना परफॉर्मेंस बढ़ा सकते हैं। मार्जिन बीट हुए हैं एट परसेंट से, रेवेन्यू डाउन हुआ है कंपनी का सिक्स पॉइंट वन परसेंट से। ये कंपैरिजन करने के बाद पता चलता है, जो मैंने आपको बताया वो अलग पॉइंट्स होता है और ये परसेंटेज में अलग डिटेल्स होते हैं। तो इस तरीके से greenpanel industries के अपडेट से I hope मुझे लगता है कि आप समझ रहे हैं क्या क्या हो रहा है, क्यों करेक्शन आया है, कंपनी में कैसे परफॉर्मेंस रखना चाहिए वो आप ज़रूर समझ चुके होंगे। Thank you.